हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के स्टूडियो में हम देखने वाले दस ड्रीम इलेवन की winning teams YOR versus LAN के बीच की जो इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट की ये मैच है दोस्तों, यॉर्कशायर वर्सेस लैंकेशायर के बीच की ये मैच है। इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है, ऊपर भी आप माई टीम पर जाके क्रिएट टीम कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जाके मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान होता है और आप देख भी सकते हैं कि मैंने दस टीम्स ऑलरेडी बना के रख चुका हूँ मैं, और माई टीम पर क्लिक करके ही एक एक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। माई टीम पर क्लिक करते हैं, पहली टीम को आपको दिखा देता हूँ। पहली टीम की अगर बात करूँ तो मेरे पास बल्लेबाजी काफ़ी शानदार रहने वाली है। जे ट्रेट सेल को इस टीम में एज अ विकेट कीपर लूँगा, उसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा, क्योंकि आपके पास यहाँ पर दो ही ऑप्शन है। यहाँ पर पहले एक बात ज़रूर क्लियर करना चाहूँगा, पी सॉल्ट, बटलर और यहाँ पर ऐसे तीन कीपर है जो कि अगर प्लेइंग इलेवन में रहते हैं तो आप ज़रूर उनको अपनी टीम में शामिल कर लीजिएगा। बेरिस्ट्रो है तीसरे प्लेयर, उनको भी अगर मतलब ये तीन प्लेयर अगर प्लेइंग इलेवन में रहते हैं तो उनको आपको हंड्रेड परसेंट शामिल कर लेना है। इसके बाद ए लेथी, उसके बाद S Masood, D Malan, S Croft, L Wells और लिविंगस्टोन। इस तरह से छः बल्लेबाजों को मैं पहले ही टीम में ले लूँगा। उसके बाद आपके पास तीन ऑलराउंडर भी रहेंगे, डी ग्रैंडहोम, डेरी मिचल और एम रेविस। इस तरह से तीन ऑलराउंडर और एम माइक को मैं इस टीम में एज अ गेंदबाज लूँगा। मतलब यहाँ पर मेरी अगर टीम, अगर आपकी बैटिंग अच्छी चल जाती है तो ये टीम आपको ग्रैंड लीग हंड्रेड परसेंट जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के दे सकती है। इसीलिए इस टीम को कैप्टन की बात करूँ तो डेविड मलान ऑफकोर्स काफ़ी बढ़िया फॉर्म में लग रहे हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे स्कोर कर रहे हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन और एल वेल्स भी अच्छा खेल रहे हैं तो इसीलिए वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। या यहाँ पर उल्टा करना चाहे तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है डेविड मलान ज़्यादा बेटर रहेंगे एज अ कैप्टन अगर आप यूज़ करेंगे तो, क्योंकि हम सबको पता है इंटरनेशनल क्रिकेट खेल चुके हैं और काफ़ी ज़बरदस्त बल्लेबाज है, तो इसीलिए यहाँ पर इनको ही मैं कैप्टन बनाने की सलाह दूंगा। बाकी मैं एलवेल्स को भी कहीं ना कहीं ज़रूर कैप्टन बनाऊंगा, लेकिन फ़िलहाल इस टीम को मैं ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करूंगा, बड़ी लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करूंगा। स्मॉल लीग के लिए थोड़ी मुश्किल है क्योंकि मैंने ज़्यादा बल्लेबाजी पर जोर दिया तो गेंदबाजी थोड़ी कमज़ोर ज़रूर है, लेकिन ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए काफ़ी बेहतर टीम लग रही है। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम देखते हैं। दूसरी टीम की बात करूँ तो जी बेल को इस टीम में लूँगा एज विकेट कीपर। हालांकि इनका परफॉर्मेंस पिछले कीपर से भी थोड़ा ख़राब रहा है, लेकिन ज़्यादा चांस नहीं मिले इनको, इसीलिए मुझे लगता है इनको भी लेना ज़रूरी है। ए लेथी, डेविड मलान और एल वेल्स, तीन ही बल्लेबाज मैं लूँगा। उसके बाद डेविड विसे, डैरी मिचल और जे थॉम्सन, तीन ही ऑलराउंडर ऑलराउंडर लूँगा। और गेंदबाजी में एलवुड काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है, एम पैकरसन इतना फॉर्म में नहीं, फिर भी इनको ज़रूर लूँगा। बी माइक को लूँगा और हार्टली को लूँगा। तो इस बार मेरे पास तीन ऑलराउंडर के साथ साथ चार गेंदबाज भी रहने वाले, मतलब गेंदबाजी अगर अच्छी चल जाती है तो ये टीम आपको ज़रूर अच्छा अर्निंग करा के देगी या ग्रैंड लीग भी जिता सकती है। यहाँ पर और एक हटके फैसला लिया है डेविड डी डेविड विसे ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है पिछले कुछ ही मैचेस में, तो इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ और डैरी मिचल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। डैरी मिचल का भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है अभी तक, तो यहाँ पे ज़रूर कह सकते हैं आप उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। डैरी मिचल को कैप्टन और डेविड विसे को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, दोनों काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। इस लीग को मैं, इस टीम को ज़रूर मैं ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, किसी भी लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है मुझे। फिर भी आप सोच समझ के यूज कीजिएगा, लेकिन ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज करना ही करना है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम में मैं जे ट्रैटसेल को फिर से ले ले रहा हूँ एज अ विकेट कीपर। आपको एक बार फिर से बता दूँ, बेरेस्ट्रो, बटलर और पी सॉल्ट अगर खेलते हैं तो आपको दस टीमों में कहीं ना कहीं इनको पाँच छः टीमों में ले लेना है। आ, मतलब अलग-अलग टीमों में लेंगे तो अच्छा ही है और साथ में भी लेंगे तो भी कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा। इसके बाद यहाँ पर डेविड मलान, एस क्राफ्ट और जे एल वेल्स, तीन बल्लेबाज रहेंगे। ऑलराउंडर में देखिए Grandhomme, David Wiese, Daryl Mitchell, J Thomson और रेविस, इस तरह से पांच ऑलराउंडर मैं इस टीम में ले रहा हूँ ताकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सके। क्योंकि दोस्तों ये दोनों, ये सभी ऑलराउंडर से तो बैटिंग में भी पॉइंट देंगे, बॉलिंग में भी पॉइंट देंगे, मतलब डबल पॉइंट अगर मिलते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। एलवुड और हार्टली दो ही गेंदबाज यहाँ पर मैं लूँगा क्योंकि ऑलरेडी पांच ऑलराउंडर है आपके पास जो कि पांचों गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो क्यों हम ज़्यादा गेंदबाज ले, तो यहाँ पर इसीलिए दो ही गेंदबाज लूँगा। डैरी मिचल को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, पिछली टीम में वाइस कैप्टन बनाया था। जे थॉम्सन को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, ये भी काफ़ी बढ़िया है। दोनों के दोनों अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं ज़रूरत पड़ने पर, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पे मुझे लगता है डैरी मिचल को ही कैप्टन रखना ज़्यादा बेहतर रहेगा, इसीलिए मैं उल्टा करने की सलाह नहीं दूंगा। फिर भी अगर आपको लगता है जे थॉम्सन इनसे बेहतर है तो आप ज़रूर उस तरह से कर सकते हैं। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, ज़रूर यूज कर सकते हैं। अच्छी खासी टीम है तो इसे क्लोज करते हैं और चौथी टीम देख लेते हैं। चौथी टीम में मैं फिर से जे टेटसॉल को ले रहा हूँ, उसके बाद बैटिंग डेविड मलान है, एस क्राफ्ट को ले रहा हूँ और एल वेल्स को फिर से ले रहा हूँ। तो तीन ही बल्लेबाज रखूंगा, David Wiese, Daryl Mitchell, Thomson और रेविस। इस तरह से चार ऑलराउंडर यहाँ पे रखूंगा मैं। ग्रैंड होम को मुझे ड्रॉप करना पड़ रहा है क्योंकि परफॉर्मेंस इतना बढ़िया नहीं रहा है, इसीलिए उनको मैं इस टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ। एलवुड, एस महमूद और एम माइक, बी माइक माफ़ कीजिएगा। तीन गेंदबाज इस बार रहूँगा, रखूँगा और तीन ही बल्लेबाज और चार ही ऑलराउंडर इस टीम में रखूँगा। मतलब पिछली टीम में पाँच ऑलराउंडर लिए थे, लेकिन इस बार तीन चार ऑलराउंडर रखूँगा और एक बॉलर यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा कर दूंगा। जे थॉम्सन को पिछले टीम ने वाइस कैप्टन बनाया था, इनको कैप्टन बनाऊंगा। एल वेल्स काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करे, इनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पे भी उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, वेल्स को कैप्टन और थॉम्सन को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन थॉम्सन एज अ ऑलराउंडर खेलने वाले हैं तो यहाँ पर ये डबल पॉइंट देने के ज़्यादा चांसेस है, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ और वेल्स को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, चाहे वो ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी मुझे कोई यहाँ पर नहीं लगता कि रिस्क है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और पांचवी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। पांचवी टीम की बात करूँ तो जे टेट्रेसॉल को और जी बिल को दोनों को रखूँगा। हो सकता है दोनों अच्छा परफॉर्म करे और हो सकता है बटलर, बेयरस्टो और पी सॉल्ट आज भी ना खेले, तो इन दोनों के साथ ही आपको जाने पड़ेगा। तो एक टीम में दोनों को साथ में क्यों ना ले, तो इसीलिए मैंने दोनों को साथ में ले लिया है। A Leahy, David Malan, S Croft, L Wells, चार बल्लेबाज। David Wiese, Daryl Mitchell, D Bess को अभी तक कहीं पे शायद नहीं लिया था, इसीलिए इनको यहाँ पे ले लूँगा और एम रेसेव इनको भी यहाँ पर ज़रूर रखूँगा। तो चार ऑलराउंडर चार बल्लेबाज रहेंगे और एल वुड्स अकेले मेरे पास गेंदबाज रहने वाले। कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बनने वाली है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा रिस्क ये है कि एम रेविस को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है, जिनका परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन उनके साथ डेविड मलान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। थोड़ा रिस्की है दोस्तों, लेकिन अगर अच्छा कर जाते हैं तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए मैंने इस तरह थोड़ा हटके सोचा है। काफ़ी कम लोग रहेंगे इन पर भरोसा करने वाले, तो इसीलिए मैं इनको कैप्टन ज़रूर बनाऊंगा। कुछ टीमों में मैं रिस्क ज़रूर लेता हूँ। तो ऑफकोर्स ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए तो आपको यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर है। थोड़ा अलग कॉम्बिनेशन है जो कि आपको ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए सूट करेगा। काफ़ी अच्छी टीम है, इसे क्लोज करते हैं और छठी टीम देख लेते हैं। छठी टीम की बात करूँ तो जी बेल को मैं इस टीम में लूँगा एज अ विकेट कीपर। इनको अकेले को शायद अभी तक कहीं पे नहीं लिया था। A Leahy, David Malan, L Wells और लिविंगस्टोन, चार बल्लेबाज फिर से रहेंगे। यहाँ पर David Wiese, Daryl Mitchell, Thomson और रेविस, इस तरह से फिर से चार ऑलराउंडर रहेंगे। लेकिन एक कीपर कम लेने की वजह से मेरे पास एक एक्स्ट्रा गेंदबाज यहाँ पर खिला सकता हूँ मैं। एलवुड को तो ऑफकोर्स रहने ही दूंगा, लेकिन पाकिस्तान को अभी तक नहीं लिया था, इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों। काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, हालांकि इस सीरीज़ में अभी तक खास कुछ कर नहीं पाए, लेकिन ज़रूर रखिएगा। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा करा के दे सकते हैं। एलवुड को मैं अभी तक कहीं पे कुछ नहीं बना पाया था, तो एलवुड भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करे, काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ और रिसीव को, रेविस को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहें तो वाइस कैप्टन ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है इनको बनाना थोड़ा अलग है लेकिन हटके है, लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग के लिए, बड़ी लीग के लिए टीम ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और सातवीं टीम किस तरह से बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सातवीं टीम की बात करूँ तो जे ट्रेटसॉल को फिर से ले लूँगा, इसके बाद डेविड मलान और एलवेल्स, इन दोनों को ही इस टीम में लूँगा एज अ बैट्समैन। हाँ, काफ़ी ज़्यादा रिस्की रहेगा लेकिन टीम वैसी बनने ही वाली है दोस्तों। Colin de Grandhomme, David Wiese, Daryl Mitchell, Thomson, चार ऑलराउंडर तो मेरे पास है ही दोस्तों। उसके बाद एलवुड, पाकिरसन, उसके बाद हार्टली और यहाँ पर जे चौहान। तो इस तरह से चार गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाले। तो, तो इस तरह से मतलब ये और भी अलग टीम है, हटके टीम है, जिसे आपको हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए तो यूज़ करना ही होगा। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करे तो बेटर है, क्योंकि थोड़ा अलग है और हटके और काफ़ी ज़्यादा रिस्की भी है। एलवेल्स को अभी तक कैप्टन नहीं बना पाया था, इनको कैप्टन ज़रूर बना लूँगा। परफॉर्मेंस इतना भी बुरा नहीं है कि आपको इनको कहीं पे भी कैप्टन या वाइस कैप्टन न बना पाए। तो जे टेट्रेसॉल को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, थोड़ा रिस्की है लेकिन अगर अच्छा कर जाते तो काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग या बड़ी लीग जिताने में काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। और साथ ही साथ आप इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा रिस्की है स्मॉल लीग के लिए। तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया टीम बनी है दोस्तों, अच्छी खासी टीम है, तो ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप इस टीम को यूज़ कीजिएगा भी। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम देख लेते हैं। आठवीं टीम की बात करूँ तो जी बॉल बेल को इस टीम में रखूँगा as a wicket keeper, A Lathy, David Malan और एस क्राफ्ट को लूँगा। उसके बाद David Wiese, Daryl Mitchell, D Bess, J Thomson, चार ऑलराउंडर, एलवुड, महमूद और हार्टली, तीन गेंदबाज को इस टीम में रखूँगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास काफ़ी संतुलित टीम है, तीन बल्लेबाज भी है, तीन गेंदबाज भी है, चार विकेट ऑलराउंडर्स भी है, एक विकेट कीपर है, मतलब अच्छी खासी टीम लग रही है। और इस टीम की सबसे बड़ी बात यह है कि डैरी मिचल को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया और डेविड मिलर को वाइस कैप्टन बनाया। इन दोनों को साथ में मैंने अभी तक कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया था। काफ़ी बढ़िया टीम है, उल्टा करना चाहे तो आप उल्टा भी कर सकते हैं, मलान को कैप्टन और डैरी मिचल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। लेकिन फिर से एक बार अगर इनको डैरी मिचल गेंदबाजी भी कर सकते हैं, इनको गेंदबाजी मिलती है तो एक आध विकेट अगर मिल जाती है तो ये हमारे लिए एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट मिल हो सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो मलान को कैप्टन और मिचल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन इन दोनों को ही कैप्टन वाइस कैप्टन एक टीम में बनाइएगा। काफ़ी ज़बरदस्त फायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग जिता सकते हैं आपको और अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकते हैं। आपको इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर यूज़ करना है। मुझे तो लगता है स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करने में यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी अच्छी टीम है, इसे मैं क्लोज करता हूँ। नौवीं टीम देख लेते हैं।
नौवीं टीम में मैं जेट एट्रेस हॉल को फिर से ले रहा हूँ, एस मसूद, उसके बाद डेविड मलान, एस क्राफ्ट और लिविंगस्टोन को इस टीम में ज़रूर लूँगा। David Wiese, Daryl Mitchell, Thomson, तीन ही ऑलराउंडर रखूँगा। अभी तक मैंने आ, मतलब आ, तीन ऑलराउंडर शायद ही कहीं पे लिए थे। एलवुड, एस मसूद और एम माइक, इस तरह से तीन गेंदबाजों को मैं इस टीम में लूँगा। कैप्टन की बात करूँ तो लिविंगस्टोन को इस टीम का कैप्टन, थॉम्सन को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। लिविंगस्टोन ज़रूर बल्लेबाजी में है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर ये गेंदबाजी भी कर सकते हैं। आईपीएल में उन्होंने गेंदबाजी की भी है और विकेटें भी निकाल सकते हैं दोस्तों, तो इसीलिए इनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, थॉम्सन को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। हाँ, अगर उल्टा करना चाहे तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है लिविंगस्टोन को कहीं ना कहीं कैप्टन रखना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आपको ये ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, बड़े बड़े लंबे छक्के लगा सकते हैं दोस्तों, और ज़रूरत पड़ने पर गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बनाऊंगा। थॉम्सन भी अच्छा खेलते हैं, अच्छा खेल भी रहे, लेकिन मुझे लगता है इनको वाइस कैप्टन ही रखना बेहतर रहेगा। फिर भी आप चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं। ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए तो हंड्रेड परसेंट यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करे ना करे मैं आप पर छोड़ता हूँ इस टीम को भी। काफ़ी बढ़िया टीम है, इसको भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। दसवीं और आखिरी टीम की बात करूँ तो जेट एटरसॉल को फिर से ले रहा हूँ, A Lathy, David Malan, S Croft, J L Wells और लिविंगस्टोन, पांच बल्लेबाजों को फिर से ले रहा हूँ। David Wiese, Daryl Mitchell, Thomson तीन ऑलराउंडर, एलवुड और टी हार्टली तीन, दो ही गेंदबाज यहाँ पर लेने वाला हूँ। काफ़ी अच्छा अच्छा ऑप्शन है दोस्तों आपके पास यहाँ पर। आ, मैं इस टीम का कैप्टन डेविड मलान को बनाऊंगा, एक ही टीम में बनाया था, और डेविड विसे को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पर मैं एलवुड और डेविड विसे के बीच फंसा हुआ था, लेकिन आखिरकार डेविड विसे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने आखिरकार विजे को as a vice captain choose किया है। काफ़ी अच्छी टीम है और काफ़ी बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन हमने डिसाइड किए है। तो आप ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रहा है। उल्टा मुझे लगता है ये टीम आपको और भी ज़्यादा अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है या फिर ग्रैंड लीग ज़रूर जिता सकती है, बड़ी लीग भी जिता सकती है। तो इसीलिए इस टीम को कोई भी लीग के लिए यूज़ करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो I hope आपको मेरी सभी दस टीम्स और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी प्लेइंग इलेवन में चेंजेस रहते तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। और और कोशिश करूंगा और एक दो टीमों के कॉम्बिनेशन बना के मैं वहाँ पे टेलीग्राम पे आपके लिए डाल सकूँ। तो आज के लिए इतना दोस्तों, I hope आप लाइक ज़रूर करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.